हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है। एक्सरसाइज है 12.2, क्वेश्चन नंबर है 1। आइए इस क्वेश्चन को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को अंत तक देखिए और ध्यान से देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि a park in the shape of quadrilateral. देखो quadrilateral वो होता है जिसकी चार भुजाएं हों, यानी कि ये चतुर्भुज की बात कर रहे हैं, quadrilateral की बात कर रहे हैं। Has angle C is equal to 90 degree, A B is equal to 9 metre, B C is equal to 12 metre, C D is equal to 5 metre and A D is equal to 8 metre. How much area does it occupy, यानी कि हमें quadrilateral का एरिया बताना है कि कितना एरिया वह कवर करेगा। ऐसे क्वेश्चन को सबसे पहले आपको क्या करना है कि फिगर बनाना चाहिए। फिगर बनाने का भी तरीका मैं, मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको रफ फिगर ड्रॉ करना चाहिए, बगल में कहीं पर रफ फिगर ड्रॉ करना चाहिए या पेंसिल से ड्रॉ करना चाहिए। बाद में जब समझ में आ जाए कि फिगर कैसे बना है तब जाके फाइनल फिगर को ड्रॉ करना चाहिए। जब एक बार हम फिगर को ड्रॉ कर लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन बहुत ही आसान लगने लगता है। चलिए फिर हम पहले फिगर को ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले हम एक रफ फिगर बनाएंगे, ठीक है। अब जैसे इन्होंने कहा कि quadrilateral, तो फटाफट एक ऐसे quadrilateral बना दो कैसे भी हो, इसका कहीं से भी नाम देना शुरू कर दो। जैसे मैं इधर से दे रहा हूं तो ABCD, आप कैसे भी दे सकते हो, आप इधर से ABCD दे सकते हो। अब जब ABCD नाम हमने दे दिया तो इन्होंने कहा एंगल सी क्या है, 90 डिग्री है, मतलब ये 90 डिग्री होना चाहिए, है ना। फिर इसके बाद इन्होंने कहा कि ए बी 9 सेंटीमीटर है, 9 मीटर है, सॉरी ए बी कितना है, ए बी 9 मीटर है, BC कितना है, 12 मीटर है, CD कितना है, 5 मीटर है और AD कितना है, 8 मीटर है। <coughs> ये इन्होंने कहा था। तो ये हमें एक फिगर का रफ आइडिया पता चल गया। अब हम फेयर फिगर को ड्रॉ करेंगे, ठीक है। मैं इसे मिटा देता हूं। तो सबसे पहले देखो हमें क्या बनाना है, 90 डिग्री बनाना है। तो ये हो गया हमारे पास 90 डिग्री, ये हो गया 12 मीटर और ये हो गया हमारे पास 5 मीटर, ठीक है। ये हमारे पास हो गया 8 मीटर और ये हमारे पास हो गया 9 मीटर। तो फिगर कुछ ऐसा बनेगा हमारे पास, ठीक है। फिगर हमारे पास कुछ ऐसा बनेगा। ये हमारा ABCD। अब एक बार अगर हमारा फिगर बन गया तो हम आसानी से कुछ भी कैलकुलेट कर सकते हैं, और सही फिगर बन गया तो। अब फिगर हमारा बन गया। यहाँ पे हमसे बोला है कि बताओ इस फिगर का एरिया कितना होगा। तो देखो अगर ये quadrilateral स्क्वायर होता, रेक्टेंगल होता या फिर ट्रेपेजियम होता या राम्बस होता तो हम इसका एरिया कैलकुलेट कर सकते थे बाय यूजिंग फार्मूला।
लेकिन यहाँ पर तो ये एक quadrilateral है, इसका फार्मूला ही हमें नहीं पता है, तो हम इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे। देखो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले आ, दो पार्ट में डिवाइड कर, मैं अगर यहाँ से इसका डायगोनल डालूंगा तो ये दो ट्रायंगल में डिवाइड होगा। किसमें डिवाइड होगा? दो ट्रायंगल में डिवाइड होगा। अब हम ट्रायंगल का एरिया तो निकाल सकते हैं, चाहे वो कोई भी ट्रायंगल हो, बाय यूजिंग हेरन्स फार्मूला। तो यहाँ पर जब इसे हम दो ट्रायंगल में डिवाइड करेंगे तो एक बनेगा हमारे पास ये वाला ट्रायंगल और एक बनेगा हमारे पास ये वाला ट्रायंगल। तो यहाँ पर दोनों ट्रायंगल का अलग अलग एरिया निकालेंगे और उनको ऐड कर देंगे तो हमें इस quadrilateral का एरिया मिल जाएगा। यानी हम मान लेते हैं कि हमारा एक एरिया ये है और एक एरिया ये है ए टू, कितना है? ए टू है। तो ए वन ए टू को प्लस कर देंगे, हमें क्या मिल जाएगा, इस quadrilateral का एरिया मिल जाएगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम यहाँ पर इन ट्रायंगल ए सी डी, हम ट्रायंगल ए डी सी में शुरुआत करेंगे। ए डी सी क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है। हमें जब इस ट्रायंगल को लेंगे, मान लो हम ए डी सी ले रहे हैं, तो ए डी सी में हमें इसका तो पता है और इसका भी पता है, लेकिन ये कितना है ये नहीं पता है, ये ये कितना है ये नहीं पता है। तो इसका पता करने के लिए हम पाइथागोरन थ्योरम लगाएंगे, जहां पर ये हाइपोटेनियस फाइंड करेंगे। तो in triangle ADC using Pythagorean theorem, तो पाइथागोरन थ्योरम क्या होगा, यहां पर होगा A B square is equal to B C square plus C D square. ठीक है, ये लगेगा हमारा पाइथागोरियन थ्योरम, जहां पर हमें बी सी स्क्वायर की वैल्यू पता है ट्वेल्व स्क्वायर, कितना ट्वेल्व स्क्वायर, और प्लस सी डी की वैल्यू पता है हमारे पास फाइव स्क्वायर, कितना फाइव स्क्वायर। हम यहाँ पर जब सॉल्व करेंगे, देखो ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, यहाँ से आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन। और जब देखो यहाँ पर A B square is equal to one sixty nine आया, हमें तो ए बी की वैल्यू चाहिए, तो इस केस में इस स्क्वायर को जब उधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट, क्या हो जाएगा square root, the value of A B is equal to under root one sixty nine. और वन सिक्सटी नाइन का जो स्क्वायर रूट होता है ना वो होता है थर्टीन। सारी यूनिट मीटर में चल रही है तो ए बी की वैल्यू हो जाएगी थर्टीन मीटर। अब हमें देखो इसकी वैल्यू पता चल गई थर्टीन मीटर, इसका एरिया तो हम area is equal to one by two half base into height लगा के फाइंड कर लेंगे, लेकिन इसका एरिया तो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा by using Pythagorean theorem. <clears throat> Now Area of triangle A C D, तो एरिया इज इक्वल टू होता है हाफ, ये कौन सा ट्रायंगल है, ये टू ट्रायंगल है, ए टू। तो area of triangle A C D is equal to half base into height. Base हमारे पास है फाइव और हाइट हमारे पास है कितना, ट्वेल्व। तो टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स फाइव जा थर्टी, कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। मैं इसको कहीं और लिख देता हूँ, ठीक है। तो जो एरिया ए टू आ जाएगा वो आ जाएगा हमारे पास थर्टी मीटर स्क्वायर। अब हम बात करेंगे इस वाले एरिया की, ए वन की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, ए वन की। तो यहाँ पर हमें पाइथा हेरान्स फार्मूला लगाना पड़ेगा। Now in triangle A B D, देखो सबसे पहले हमें अगर हेरन्स फार्मूला लगाना है तो सेमी पैरामीटर पता होना चाहिए। अभी ये वाली जो डिस्टेंस है वो थर्टीन मीटर है, तो अभी मैं इसे हटा के देखो बना देता हूँ फिगर। जैसे मान लो अब हमें इसका एरिया फाइंड करना है, किसका एरिया फाइंड करना है, बी ए डी। तो यहाँ पर हमें पता है कि बी की वैल्यू है कितना, ये ए बी की वैल्यू है नाइन मीटर और बी डी की वैल्यू है थर्टीन मीटर और AD की वैल्यू है नाइन मीटर। तो इसका अब हम पहले सबसे पहले सेमी पेरीमीटर फाइंड करेंगे। तो सेमी पेरीमीटर हमारे पास आ जाएगा S is equal to nine plus thirteen plus eight upon two. देखो जब इनको ऐड करेंगे थर्टीन प्लस नाइन करेंगे तो हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी टू और प्लस एट करेंगे तो हो जाएगा थर्टी, यानी कि थर्टी बाई टू। तो इस प्रकार से जो सेमी पेरीमीटर आ गया हमारे पास वो आ गया फिफ्टीन मीटर। सेमी पेरीमीटर कितना आ गया, fifteen metre. By using Heron's formula, तो जब हम हेरान्स फार्मूला लगाएंगे, मैं अभी इसे मिटा देता हूं, तो हेरान्स फार्मूला होता है A is equal to under root S, S minus A, S minus B, S minus C. ये हमारा होता है हेरन्स फार्मूला। तो जहां पर एस की वैल्यू है fifteen, fifteen minus nine, fifteen minus thirteen और फिफ्टीन माइनस एट। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तब क्या आएगा, देखो ये फिफ्टीन रहेगा हमारे पास इंटू फिफ्टीन माइनस नाइन होगा सिक्स, फिफ्टीन माइनस थर्टीन होगा टू और फिफ्टीन माइनस एट होगा तो हो जाएगा हमारे पास सेवन। कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा।
अच्छा, इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो देखो कितना आ जाएगा। 15 को अगर आप फैक्टराइज करें तो थ्री फाइव जब फिफ्टीन होता है तो इसे हम लिख देंगे थ्री इंटू फाइव। सिक्स को अगर हम फैक्टराइज करेंगे तो two into three into two into seven, ठीक है, इतना लिख देंगे। आगे कितना आएगा वो देख लो। देखो ये ना जो थ्री इंटू थ्री है इसका पेयर बन रहा है तो ये हम बाहर निकाल लेंगे। क्या कर लेंगे, बाहर। फिर देखो ये जो टू है और टू है इसका पेयर बन रहा है तो इसको भी बाहर निकाल लेंगे और ब्रैकेट के अंदर कितना बचेगा, फाइव इंटू सेवन। कितना बचेगा, फाइव इंटू सेवन। तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव हो जाएगा। तो थ्री टू जा सिक्स हो गया और अंडर रूट थर्टी फाइव हो गया। अब अगर अंडर रूट थर्टी फाइव का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो ये आएगा फाइव पॉइंट अराउंड, है ना। देखो सिक्स का स्क्वायर कितना होता है, थर्टी सिक्स। सिक्स का स्क्वायर कितना होता है, थर्टी सिक्स। तो ये थर्टी फाइव का जो हम स्क्वायर निकालने नहीं जाएंगे, इसका स्क्वायर अराउंड फाइव पॉइंट नाइन समथिंग आएगा, ठीक है। तो मैं ऐसे ही मान लेता हूँ यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर जब पुट करूँगा सिक्स इंटू फाइव पॉइंट नाइन और मल्टीप्लाई करूँगा तो सिक्स नाइन जब फिफ्टी फोर, फाइव कैरी, सिक्स फाइव जब थर्टी और प्लस फाइव थर्टी फाइव पॉइंट फोर। तो यहाँ पर एरिया आ जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट फोर मीटर स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, ये एरिया अराउंड में होगा तो यहाँ पर ऐसा सिंबल बना देंगे कि लगभग ये एरिया इतना आ रहा होगा। तो एक बार आप इतना राइट डाउन कर लीजिए, उम्मीद करता हूँ आपने राइट डाउन कर लिया होगा। तो now area of quadrilateral A B C D है ना, तो A is equal to A one plus A two. A one की वैल्यू कितनी है हमारे पास, देखो ए वन की वैल्यू तो हमने कैलकुलेट किया थर्टी फाइव पॉइंट फोर और ए टू की वैल्यू कैलकुलेट किया हमने थर्टी। तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर मीटर स्क्वायर। तो ये हमारा इस पूरे quadrilateral का एरिया होगा। क्या होगा, ये हमारा इस पूरे quadrilateral का एरिया होगा। लास्ट में क्या लिखेंगे, दस quadrilateral A B C D occupies sixty five point four metre square. ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्या दस quadrilateral, देखो ये quadrilateral का सिंबल है, आपको उतना बड़ा नाम quadrilateral लिखने की जरूरत नहीं है, उसके प्लेस पर आप ये सिंबल अप्लाई कर सकते हैं। दस quadrilateral ABCD occupies sixty five point four metre square area, है ना, कितना, पैंसठ पॉइंट चार वर्ग मीटर एरिया ये ऑक्यूपाई करेगा। तो उम्मीद करता हूं कि इस video के माध्यम से मैं आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। अगर ये video आपको पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।